देखिए, बिहार में कैबिनेट विस्तार की चर्चाएं जोरों पर हैं। नई सरकार का गठन हुए 45 दिन हो चुके हैं। आपको याद होगा 28 जनवरी को ही बिहार में एक बार फिर से एनडीए की सरकार बन गई थी, लेकिन तब से लेकर अभी तक बिहार में कैबिनेट विस्तार जो है वो रुका हुआ था। मुख्यमंत्री nitish kumar के अलावा केवल आठ मंत्रियों ने ही शपथ ली थी, जिसमें तीन मंत्री बीजेपी कोटे से थे, तीन मंत्री जेडीयू कोटे से थे और एक मंत्री हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के कोटे से थे और एक मंत्री सुमित सिंह जो कि निर्दलीय विधायक हैं, लेकिन समर्थन उन्होंने सरकार को दे रखा है। तो आठ मंत्रियों ने कुल शपथ ली थी, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार जो है वो रुका हुआ था। ऐसे में चर्चाएं हैं कि आज शाम या कल तक बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। आज शाम चार से पाँच बजे भी ये कार्यक्रम हो सकता है, नहीं तो फिर कल यानी कि आज से कल तक में बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। इन सभी चर्चाओं के बीच बिहार के डिप्टी सीएम samrat chaudhary बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar से मिलने एक अन्य मार्ग पहुंचे। samrat chaudhary के तुरंत बाद भागे भागे vijay sinha भी पहुंचे। जी हां, डिप्टी सीएम, दूसरे डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा। और माना जा रहा है कि बिहार में कैबिनेट विस्तार को लेकर के चर्चाएं हुई। मुख्यमंत्री nitish kumar, डिप्टी सीएम samrat chaudhary और डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा के बीच जो है कई मिनट तक मुलाकात चली और मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के बातचीत जो है वो भी चली है। सूत्रों की माने तो जेडीयू के तरफ से लगभग लगभग नामों की सूची जो है, मंत्रिमंडल के नामों की सूची तय हो गई है। जेडीयू की तरफ से पुराने जो कोटे, जितने भी पुराने मंत्री हैं वही रिपीट हो सकते हैं। एक या दो नाम ऐसे हैं जो कि जेडीयू कोटे से मंत्री बन सकते हैं, नए चेहरे शामिल हो सकते हैं। लेकिन बीजेपी की लिस्ट को लेकर के अभी माथापच्ची जारी है। सूची तैयार होने में अभी समय लग रहा है। शायद यही वजह है कि मंत्रिमंडल का विस्तार आज शाम न होकर कल तक हो सकता है। सीटों माफ कीजिएगा, मंत्रिमंडल के को के लिस्ट के नामों को लेकर के सूची जो है उस पर बातचीत जो है बीजेपी की तरफ से लगातार चल रही है। बीजेपी के नेता जो है आपस में बैठकर मंथन कर रहे हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar के साथ भी बैठ करके बातचीत चली है और संभवतः आज शाम या कल तक बिहार में मंत्रिमंडल विस्तार जो है वो होना एकदम संभव है। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।